Hello everyone, welcome back to my channel, मैं हूँ आपकी दोसुनीता, तो दोस्तो आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा रुक्वेस्टीड वीडियो है, तो मुझे बहुत सारी रुक्वेस्ट आ रही थी, किस तरह से आप अपनी पिगमेटेशन को रिमॉव किया, किस तरह से, तो आज मैं आपके साथ यही शेयर करने वाली हूँ, तो दोस्तो अगर आपको पिगमेटेशन है, चैरे की उपर दाग दब्बे हैं, पिम्पल्स के बाद जो निशान पर जाते हैं, फ्रेकल्स हैं, यह आपकी स्की लोज हो रहे हैं, तो यह वीडियो आपके लिए है, इसको पूरा जरूर देखे इतने कम पैसो में 5-10 उर्फे वाली चीज की इस तरह से ऐसी बड़ी-बड़ी प्राबलम को ठी कर देगी, तो चलिए देख लेते हैं आज के वीडियो को, पर आज के वीडियो को शुरू करने से पहले दोस्तों, अगर आपको वीडियो आज का थोड़ा भी अच्छा लग जेगा, तो दोस्तों आप वीडियो देखेंगे, आपने कोमेंट भी मुझे जरूर दीजगा, फीड़बएक दीजगा, लाइक दीजगा, इस से मुझे मिलता है मोटिवेशन आपके साथ बहुत सारे वीडियो शेर करने का, तो जरूर कमेंट जरूर कीजगा, तो चलिए आज के वीडियो को शुरू कर लेते हैं तो फ्रेंट जो मैं आपके साइग रेमडी करने वाली हूँ वो है यह तो यह पतर क्या है यह मूली तो हम सब खाते हैं अभी विंटर आगे हैं मूलीयां तो बहुत होगी तो दोस्तों यह जो मूली है यह आपकी इस तरह की पिगमर्टेशन फ्रेकल्स आपके चैरे के उपर दार दबे रिंकल्स को खतम कर देगी क्या आपने इसे सोचा है यह सच में बहुत ज्यादा पावरफुल है एक बार इसको ज़रूर यूज करके देखेगा आपको डेफिनेटली इसका मिलेगा यह हमारी स्किन के लिए बहु तो यह निकलेगा देखिए इसमें बहुतना है तो यह पारणे निकल है तो यह पार निकलेगा लेए पांच मिनट आपको इस तरह से रब करना है और फिर इसको छोड़ देना है पूरी रात के लिए सुबा आप अपने फेस को वाश कर लेजिए आपको इसको लगाता यूज करना है तो आपको इसका बहुत ही जल्दी मिलेगा तो फ्रेंड चलिए मैं बताती हूं कि सेकिंड व मूली है इसको इस तरह से ग्रेट कर लीजिए तो ग्रेट करने के बाद आपको क्या करना है इसको इस तरह से लेना है अथों में और इस तरह से जूस निकाले जिए ठीक है और जूस निकालने के बाद आपको जो है इसको बहुत एची तरीके से देखे मिक्स करना है और यह आपको चेरे की उपर सिर्फ फ्रिंकल यह तो इसको वीक में जो ही तीन बार जरूर यूज दो होगा तर अगर आपके चेरे के पिग्मॉन्टेशन रोज़ यूज करना है तब तक हो तक कि आपकी ऑपकी जो है अपके बड़ मिक्स्चरे लेना है और यहां पर आपके पिग् पांच मिनट आपने मसाज की फिर आपको छोड़ देना है उसके बाद इसको सूखने दे जैसे यह सूख जाएगा 10-15 मिनट रखिए उसके बाद फेस को वाश कर दीजिए तो यह दूनों ही चीजे आप कीजिए आज से स्टार्ट कर दीजिए पंदरा ही दिन में आपको इस क रिजर्ट मिलेगा आपकी स्किन के ऊपर बहुत अच्छा साफ होना शुरूर रहेंगी तो आप इन चीजों को यूज कीजिए और आपको इसका रिजर्ट बहुत अच्छा मिलेगा नेच्छरल है आपको कोई भी साइड इफेक्ट नहीं देने वाली है तो आप इस तरह से इसको यूज करने के बाद अपना फीदबैक दीजिएगा तो यह था आज का वीडियो आई होप आप लोग को यह वीडियो अच्छा लगा होगा लगा है तो इस वीडियो को जड़ से लाइक और शेर जरूर कीजिएगा तो मिलते हैं फिर अगले वीडियो में तक तक के ल छो दो दो कुष्पा हम जो करें दो लूगा है तो 화 ईुखा है तो है दो आजो और शेर में ऑ दो क rapidly की यूशब में अवीडियो के दो के वीडिबैक लिएगा दू जोवे तो